कि नमस्का मैं हूँ प्रदीप आजार और आप देख रहे हैं डायल हांटर आज हम आपको दिखाएंगे जरुम की वह तास्विर हैं जिने जानना आपके लिए चरुए क्योंकि हमें रहना हुगा इंसे साथ यह गुना कि वो मामले हैं जो में सोचने पर मजबूर करता है और अपने पीछे कई सवाल भी छोड़ जाते हैं तो आई शुरू करते हैं टैर हंड़ अ कि आई कि अगा अगव आज जाएं डियां नाहीं आलमारियों के दर्वाजें तोले और नाहीं दर्वाजों के ताले तोले लेकिन इस सब के बाव जो आलमारीयों से कायब हो गए करीब एक करोड की कीमत गया है और लाखों की नज़ियों डाइल-ंडेड में आज पास सबसे पहले चोरी की इक उस रहसे में वारतात भी जहां घर के लोग भी घर में हैं मौजूर थे और फिर सब के बीज से ही चोरी की एक वो वार्दात है जिसके बाद पुलिस की पसोपेश में है क्या आखिर ये मामना क्या है चंडिगड में एक कारोबारी के घर में हुई वार्दात की पूरी तस्विर देखते हैं इस रिपॉर्ट के जाएं चंडिगड के सेक्टर बैयाली सिलाके में ये तस्विर है एको सालिशान बंगले की जहां पुलिस का पहरा है और पुलिस अपनी मौजोदगी में एक उस वार्दात की तह तक पहुचने की कौशिश में चुटी है जो बड़े ही अजीवों करीब धंग से सामने आया है एक कारोबारी के सालिशान बंगले में घरवालों की मौजोदगी में ही चोरी की रहस्य में वार्दात हो गई जिसमें करीब एक करोड की कीमत के गैनों के साथ ही लाखों की नगदी भी पार हो गई दरसल इस घर के मालिक कारोबारी राजिंद्र गुपता के बेटे की पत्नी पिछले एक महिने से अपने माई के दिल्ली गई हुई थी और अब जब वो यहाँ लोटी और अपनी अलमारियों को चेक किया तो चोरी की वारतात सामने आई गर के दोसरे लोग यही रहते हैं लेकिन किसी को इस घटना के खबर नहीं हुई आखिर मामला जब पलिस के पास पहुँचा तो सेनियर आफिसर्स भी यहाँ पहुँचे और मामले के परताल शुरू की गई अब ही सुबह इनकी जो बहु आई है परसों आई है एक मिने के बाद आई है तो उसमें आके चेक किया तो वो बता रही है भी कुछ उसके गहने गाय में पुलिस कहती है कि अलमारी के जवरान तोडने या खौलने के भी कोई निशान नहीं मिले है और घर में कोई CCTV कैमरे भी नहीं है जिसके बाद आप पड़ोसियों के घर के CCTV कैमरों की जाच की जा रही है इस मामले में बंगले के मालिक कारोबारी राजिंद्र गुपता कहते हैं कि बिल्डिंग के दोनों मालों पर बनी आलमारियों से छोरी हुई है लेकिन पेडिक कारोबारी एस मामले पर जादा कुछ बताने में पीछे ही हटते नजर आए और घटना को लेकर वो जादा कुछ नहीं बता पाए अगर फ़ए ते कितने की चोरी है यह पर कुछ आइडिया अभी तक लग पाया उता है अभी तो मुझे केश हो जया है काफी जत्रा अचाफी गोल्ड गया है कैश भी कैश तो थो थो बहएं था अच्छा गोल्ड डेता खोई ने जी नोकर काम करने आते हैं करे हाते गर के मालिक कहते हैं कि बाहर से नौकर आते हैं लेकिन काम करके चले जाते हैं और घर में परिवार के सभी लोग रहते हैं तो फिर सवाल ये कि आखिर वारता थोई तो कैसे हैं और वो भी बिना कोई तोड़ फोड़ अब हाला कि इस मामले पर चंडिगड पुलिस कहती है कि वो सभी पहलूँ पर अपनी जाच में चुटी है पुलिस कहती है कि वो जाच कर रही है कि आखिर ये वारता हुई तो कैसे इनके साथ से एक करोड रुपय इनोंने जो गहने और कुछ कैस रखा था वो चोड़ी है इनके साथ सब्सक्राइब नहीं पर पांच्छ लाग बोल रहे हैं कि रखा हुआ था अब हाला कि यहाँ पुलिस की ताफ्तीश का दोर चारी है लेकिन मामले को लेकर कई सवाल भी उठ रहे है मसलन मामला घरेलू तो नहीं वहीं घर में एक करोड की जोलरी होना भी कई सवाल खड़े करती है वहीं यह भी मुम्किन नहीं लगता कि बिना कोई बल प्रयोक किये एक करोड की वार्दात हो जाए और घर में मौजोद लोगों को खबर भी ना हो फर्स्ट इंडिया के लिए चंडी करचे ब्योर रेपाव कर दोस्त कर दोस्त झालो